भूगोल के टेस्ट सीरीज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, Conquest Gyan में आपका स्वागत है। घमासान सीरीज में आज हम world giography को शामिल करेंगे। आज का हमारा पहला प्रश्न, सूर्य की अनुमानित आयु कितनी है? ऑप्शन है पाँच बिलियन वर्ष, छः बिलियन वर्ष, सात बिलियन वर्ष, ऑप्शन नंबर डी टू बिलियन वर्ष। प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सूर्य की जो अनुमानित आयु है वह पाँच बिलियन वर्ष है। अगला प्रश्न है, सूर्य का व्यास कितना है? तेरह लाख बानबे हज़ार, ऑप्शन नंबर बी चौदह लाख बानबे हज़ार, ऑप्शन नंबर सी पंद्रह लाख बानबे हज़ार किलोमीटर या ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, सूर्य का जो व्यास है वह तेरह लाख बानबे हज़ार किलोमीटर है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में कौन सा ग्रह आंतरिक ग्रह की श्रेणी में नहीं आता? दो प्रकार से ग्रह होते हैं, एक आंतरिक ग्रह होता है और एक बाह्य ग्रह होता है। तो पहला प्रश्न है आंतरिक ग्रह से संबंधित और इसमें पूछा है कि कौन सा ग्रह है जो इसमें शामिल नहीं है। ऑप्शन है बुध, शुक्र, मंगल, ऑप्शन नंबर डी शनि। प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी यानी कि शनि होगा। अगला प्रश्न है, कौन सा ग्रह बाह्य ग्रह की श्रेणी में शामिल नहीं है? ऑप्शन है Arun, Varun, Brihaspati, option number D Prithvi. प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पृथ्वी। अगला प्रश्न है, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन है? सबसे सरल प्रश्न। ऑप्शन बृहस्पति, मंगल, पृथ्वी या फिर शुक्र। सही जवाब होगा प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए बृहस्पति हमारे सौरमंडल का अब तक का ज्ञात सबसे बड़ा ग्रह है। अगला प्रश्न है, सूर्य से सबसे नज़दीक ग्रह कौन है? बुध, शुक्र, शनि या फिर मंगल। सही जवाब होगा प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए बुध। अगला प्रश्न है, सूर्य से सबसे दूर कौन सा ग्रह है? इसमें उपग्रह लिखा है बाय मिस्टेक। सही जवाब होगा क्या? वरुण, मंगल, पृथ्वी या फिर बृहस्पति। सही जवाब होगा इसका option number A Brihaspati, sorry Varun. अगला प्रश्न है, किस ग्रह का परिक्रमण काल सबसे कम है? बुध, मंगल, शुक्र या फिर शनि। सही जवाब होगा प्रश्न का option number A Budh. Next question, सौरमंडल का सबसे कम घनत्व वाला ग्रह कौन है? बुध, शुक्र, पृथ्वी या फिर शनि। प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि यह ग्रह जो है शनि, इसका घनत्व सबसे कम है। इसके बारे में कहा जाता है अगर इसे पानी पर रख दिया जाए तो यह पानी में भी तैरने लगेगा। अगला प्रश्न है, सौरमंडल का सबसे अधिक अक्षीय गति वाला ग्रह कौन है? अक्षीय गति वाले ग्रह के बारे में क्वेश्चन ने इंडिकेशन किया है। ऑप्शन है बुध, शुक्र, पृथ्वी या फिर मंगल। तो सबसे अधिक अक्षीय गति वाला जो ग्रह है वह है बुध। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है? या ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है कि भगिनी ग्रह पृथ्वी का कौन सा है? ऑप्शन है चंद्रमा, मंगल, शुक्र या फिर बुध। प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, शुक्र को पृथ्वी की बहन या भगिनी की संज्ञा दी जाती है। अगला प्रश्न है, किस ग्रह पर पृथ्वी की भांति दो ध्रुव हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑप्शन है मंगल, शनि, चंद्रमा या फिर इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मंगल को, यानी कि मंगल ग्रह पर पृथ्वी की भांति दो ध्रुव पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, किस ग्रह के चारों ओर वलय पाए जाते हैं? ध्यान रखने वाली बात यहाँ पर यह है कि दो ऐसे ग्रह हैं जिनके चारों ओर वलय पाए जाते हैं। अब बताना है कि क्या इनमें से वे दोनों ग्रह शामिल हैं ऑप्शन में या फिर नहीं। ऑप्शन है शनि, मंगल, शुक्र, बृहस्पति। तो इसमें एक ही ग्रह है जो दिया हुआ है वह है शनि, और जो दूसरा ग्रह है वह है अरुण। अरुण एक ऐसा ग्रह है जिस पर भी जो वलय हैं वह पाए जाते हैं। तो ध्यान रखना है इस प्रश्न का। अगला प्रश्न है, किस ग्रह का घनत्व सबसे कम है? रिपीटेड क्वेश्चन है। अगला प्रश्न, टाइटन उपग्रह किसका सबसे बड़ा उपग्रह है? शनि का, मंगल का, बुध का या फिर अरुण का? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, शनि। और शनि वही ग्रह है जो पानी पर भी तैरने लगता है। अगला ग्रह है, क्वेश्चन है, अल्फा नामक वलय किस ग्रह के पास है? अरुण, शनि, बुध या फिर मंगल? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। तो अल्फा नामक जो वलय है वह अरुण ग्रह के चारों तरफ पाया जाता है। तो ब्रह्मांड में दो ऐसे ग्रह हैं जिनके चारों तरफ वलय पाया जाता है, एक है आपका अरुण और एक है शनि। अगला प्रश्न है, किस ग्रह को लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है? ऑप्शन है अरुण, शुक्र, बृहस्पति या फिर मंगल। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, अरुण। अगला प्रश्न, हरे रंग का ग्रह किसे कहते हैं? ऑप्शन है हमारे वरुण, अरुण, शनि या फिर मंगल। सही जवाब होगा option number A, Varun. Next question, निम्न में किस ग्रह पर मीथेन गैस के बादल पाए जाते हैं? ऑप्शन है शनि, मंगल, वरुण या फिर शुक्र। सही जवाब होगा प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी, वरुण।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शांति सागर की अवस्थिति कहाँ है? चंद्रमा पर, शनि पर, शुक्र पर या फिर मंगल ग्रह पर? तो प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। इस पर एक क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि शांति सागर जो यह सागर है वह किस उपग्रह पर अवस्थित है? तो चंद्रमा भी हमारा एक उपग्रह है, तो इस फॉर्मेट में भी क्वेश्चन बन सकता था। तो इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन, नेक्स्ट वीडियो में ब्रह्मांड से रिलेटेड और जो भी क्वेश्चन है उनको शामिल किया जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपके लिए यह महत्वपूर्ण हो सकता है। धन्यवाद।